हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi पे। मैं Lalita Dahiya. दोस्तों, समाचार आ रहा है myanmar से। हमारा पड़ोसी देश myanmar जो ढाई से तीन सालों से सशस्त्र संघर्ष में एक तरीके से व्यस्त है, कहीं ना कहीं 2021 में जब आंग सान सू की को नज़रबंद करके गिरफ्तार कर लिया गया और सेना ने अपने हाथ में पूरा शासन ले लिया, तो पूरे के पूरे देश में लोकतंत्र की बहाली के लिए अलग-अलग विद्रोही गुटों की तरफ से विद्रोह शुरू हो गया सेना के खिलाफ। और एक समय के बाद काफी सारे विद्रोहियों ने समन्वय करके एक समन्वयकारी गुट भी बनाया सेना से लड़ने के लिए। इसी के संदर्भ में एक नई नया मुद्दा चर्चा में है। ये मुद्दा ये है कि myanmar की जो पूर्वी सीमा है, ध्यान रखिएगा, थाईलैंड से सटा हुआ एक क्षेत्र है मयावाड़ी। थाईलैंड की पश्चिमी सीमा पर स्थित प्रमुख व्यापारिक शहर है मयावाड़ी। उसके ऊपर जो करेन नेशनल यूनियन है, एक जातीय विद्रोही ग्रुप है myanmar का, इस करेन नेशनल यूनियन ने इस पे कब्जा कर लिया था पिछले हफ्ते ही। अभी हाल ही का डेवलपमेंट ये है कि करेन नेशनल यूनियन ने इस military बेस पे से जो सेना का झंडा था उसको हटा के अपने झंडे को वहां पे तैनात कर दिया है, अपना बैनर इन्होंने वहां पे लगा दिया है। ध्यान रखिएगा, एक तरीके से रणनीतिक तौर पे इस military बेस पे उन्होंने कब्जा कर लिया है। सबसे पहले हम चलते हैं myanmar के इस मैप को यदि आप देखोगे तो ध्यान रखिएगा, myanmar में जो राजनीतिक टेंशन्स हुई, सेना का जो शासन स्थापित हुआ 2021 में, उसके बाद से ही अलग-अलग विद्रोही गुट सेना के खिलाफ मोर्चा इन विद्रोही गुटों ने खोल दिया था और बड़े स्तर पे ये विद्रोही गुट आपस में समन्वय करके मिलके एक साथ लोकतंत्र की बहाली के लिए लगातार सेना से लड़ते चले आ रहे हैं। और ध्यान रखिएगा, आश्चर्य की बात यह है कि इन विद्रोही गुटों ने myanmar के काफी सारे क्षेत्र को सेना के कब्जे से मुक्त कर लिया है। ध्यान रखिएगा, यानी अपना कब्जा इन्होंने स्थापित कर लिया है। विशेष तौर पे यदि हम सीमावर्ती क्षेत्रों की बात करें, चाहे भारत से सटी हुई सीमा हो, चाहे चाइना से सटी हुई सीमा हो, और वर्तमान में इन्होंने यहाँ पे बेसिकली पूर्वी myanmar या फिर थाईलैंड को देखोगे तो थाईलैंड का पश्चिमी क्षेत्र, यहाँ के मयावाड़ी में जो सैन्य बेस था, military जो बेस था, उसके ऊपर भी एक करेन नेशनल यूनियन ने फाइनली कब्जा कर लिया है। तो ये एक और पराजय है वहां की सेना की। इनफैक्ट इस यूनियन के जो हेड है उनके द्वारा कहा गया कि सेना ने काफी बार प्रयास किया इस military बेस को जीतने का इस एक हफ्ते के बीच में, लेकिन वो हर बार असफल हुए हैं। ध्यान रखिएगा, तो ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है। सशस्त्र जातीय जो जातीय करेन नेशनल यूनियन है, इन्होंने मयावाड़ी पे कब्जा किया और उसके बाद।
बड़े स्तर पे इस मिलिट्री बेस को अपने जो क्षेत्र है, अधिकार क्षेत्र में इन्होंने ले लिया है। यहाँ तक कि जो जुंटा, जिसे वहां की सेना हम बोलते हैं, वहां की सेना को हम जुंटा भी बोलते हैं, जुंटा के खिलाफ जो राष्ट्रव्यापी संघर्ष है उस संघर्ष में एक पड़ाव ये भी, बड़ा पड़ाव ये भी देखने को हमें मिल रहा है। ध्यान रखिएगा, जुंटा के खिलाफ उबलता गुस्सा एक राष्ट्रव्यापी सशस्त्र विद्रोह आंदोलन में बदल गया है। अब myanmar के बड़े हिस्से में सेना को चुनौती देने के लिए जातीय विद्रोही समूहों के साथ समन्वय करके ये काम कर रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि सेना के खिलाफ अलग अलग जो विद्रोही गुट थे वो एक हो गए हैं और बड़े स्तर पे सेना को टक्कर देने का काम कर रहे हैं। कुल मिला के myanmar में पिछले ढाई से तीन सालों से बहुत अशांति का माहौल है। वहां पे सेना अपने ही लोगों के खिलाफ संघर्ष कर रही है। ध्यान रखिएगा, क्योंकि लोकतंत्र की बहाली का जो इनका उद्देश्य है, जो सशस्त्र विद्रोही जो ग्रुप है, इनका साफ उद्देश्य है कि सेना का शासन खत्म होना चाहिए, लोकतंत्र वहां पे सुस्थापित होना चाहिए। अक्टूबर से ही सेना ने सहयोगी प्रतिरोध बलों के ढीले गठबंधन के कारण भारत और चीन दोनों के साथ अपनी सीमाओं के जो प्रमुख क्षेत्र हैं उन पे नियंत्रण खो दिया है। जैसा कि मैंने अभी मैप के माध्यम से आपको बताया कि जो भारत सीमा वाले क्षेत्र हैं, चाइना सीमा वाले myanmar के क्षेत्र हैं, वहां पे सेना का नियंत्रण खो चुका है। वहां पे इन विद्रोही जो गुट है इनका नियंत्रण स्थापित हो चुका है। और वर्तमान में जो थाई सीमा पर मयावाड़ी पे, मयावाड़ी के जो मिलिट्री बेस पे करेन नेशनल यूनियन ने जो कब्जा किया, ये एक इससे और व्यापार के राजस्व में और कमी आएगी, सेना के व्यापार राजस्व में, क्योंकि ये एक व्यापारी मार्ग के तौर पे भी इसे हम देखते हैं। तो ऐसे में सेना के हाथ से उसके क्षेत्र सिमटते जा रहे हैं, सेना के राजस्व में कमी आ रही है, तो काफी बड़ी चुनौती पैदा हो सकती है सेना के सामने। ध्यान रखिएगा, काफी सारे थिंक टैंक्स का ये भी कहना है कि myanmar की वर्तमान हालत में जो आसियान कंट्रीज हैं, विशेष तौर पे जो और पड़ोसी देश हैं जैसे चाइना और भारत, इन देशों को भी एक तरीके से बीच बचाव करके, समन्वय करके शांति बहाली के प्रयास करने चाहिए। विशेष तौर पे यदि हम भारत के मुद्दे की बात करें दोस्तों, तो यदि हम भारत की बात करें तो आप ये देखिए कितनी बड़ी सीमा हमारी जो है myanmar के साथ लगती है। और विशेष तौर पे जो मणिपुर है और एक तरीके से नागालैंड है, मिजोरम है, यहाँ पे बड़े स्तर पे एक तरीके से जो myanmar से शरणार्थी हैं उनका जो गति है वो बढ़ रही है। तो भारत की सीमाओं की सुरक्षा भी खतरे में है। और केवल ये शर, जब ये शरणार्थी जाएंगे तो इससे तस्करी या अन्य जो आपराधिक गतिविधियां हैं वो भी बढ़ सकती है कहीं ना कहीं। तो भारत की सुरक्षा के समक्ष भी चिंता है।
भाई सीधी सी बात है, यदि हमारे किसी पड़ोसी देश में जो सशस्त्र संघर्ष होता रहेगा तो उसका एक एडवर्स इफेक्ट, एक नकारात्मक जो प्रभाव है वो भारत पे भी देखने को मिलेगा। तो ऐसे में काफी सारे थिंक टैंक्स का ये कहना है कि अकेले myanmar से समस्या का समाधान होने वाला नहीं है, बीच बचाव करने की जरूरत है। जो आसपास की कंट्रीज है, विशेष तौर पे आसियान देश और विशेष तौर पे चाइना और भारत के ऊपर इस रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो क्लेम है काफी सारे थिंक टैंक्स ग्रुप करते हैं। ठीक है, तो ये है पूरी की पूरी न्यूज। यहाँ पे इन्होंने साफ तौर पे कहा कि जुंटा बलों ने क्षेत्र को फिर से हासिल करने की कोशिश की, लेकिन वो हर बार असफल रहे हैं और विद्रोहियों ने अधिकांश क्षेत्र पे वर्तमान में नियंत्रण स्थापित कर लिया है और प्रशासन को केएनयू की राजनीतिक शाखा को सौंपने से पहले अपना, मतलब एक तरीके से अपना जो ये दावा है ये मजबूत करना जारी रखेंगे। इन्होंने स्पष्ट तौर पे ये कहा है कि यदि हम अपने इस दावे को मजबूत रखें और लगातार हम यदि संघर्ष करते रहें तो वो दिन दूर नहीं है जब हम, इन्होंने कहा कि हमारी क्रांति यहां तक पहुंच चुकी है कि जब हमने इतने क्षेत्र पे से सेना के नियंत्रण को समाप्त कर दिया है, अगर हम myanmar के और अधिक ठिकानों पर कब्जा करें तो हम जुंटा को उखाड़ फेंकने का जो हमारा उद्देश्य है उसे हासिल कर लेंगे। यानी इनका अंतिम उद्देश्य है सैन्य शासन को, जो जुंटा का शासन है उसको पूरी तरीके से समाप्त कर देना, लोकतांत्रिक मूल्य। हालांकि जुंटा ने ये कहा है कि ये जो विद्रोही गुट हैं जो अपने ही देश में विद्रोह कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं लोकतांत्रिक मूल्यों और संघवाद पर आधारित जो संघ बनाने की राह है उनको, उसको नष्ट कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक बात स्पष्ट है कि जो सेना का शासन है, जैसे मैं यहाँ पे यदि एक छोटी सी 2021 का इंसिडेंट बताऊं, सबसे पहले हम यही बात कर लेते हैं। अ, 2021 में 2020 के जब चुनाव हुए उसमें आंग सान सू की, जो कि बहुत महत्वपूर्ण लीडर है myanmar की, वो जीती। उनकी National League for Democracy party है वो पूर्ण बहुमत से जीती। सेना ने बिना किसी सबूत के ये तय करने की कोशिश की कि इन्होंने चुनाव में धांधली की है और धांधली के बलबूते ही इन्होंने विजय हासिल की है। तो इन्होंने धोखाधड़ी का आरोप लगाया और फरवरी 2021 में तख्ता पलट कर दिया, यानी जो लोकतांत्रिक सरकार थी उसको हटा के अपना सेना का शासन स्थापित कर दिया। आंग सान सू की और जो अन्य नेता थे उनको हिरासत में ले लिया गया, जिससे व्यापक विरोध प्रदर्शन हुए, हिंसा हुई और तब से ही फरवरी 2021 के बाद से ही ये जो संघर्ष है ये लगातार जारी है। इनफैक्ट जब 2021 में तख्ता पलट हुआ था उस समय सेना ने बड़े स्तर पे जो विद्रोही थे, क्योंकि उस समय लोकतंत्र को बहाल करने के, के लिए लोग सड़कों पे आ गए थे, उन विद्रोहियों के खिलाफ काफी सख्त रुख अपनाया था। ये अ, ऐसे बहुत कम देशों में myanmar उस समय शामिल हुआ था कि जब सेना ने अपने ही देश के लोगों को अ, बेसिकली नुकसान पहुंचाया हो, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा सिनेरियो जो है 2021 के बाद से ही चल रहा है। और जो विभिन्न जातीय सशस्त्र संगठन है, पीपल डिफेंस फोर्सेस ने सैन्य शासन के खिलाफ अपना जो प्रतिरोध है वो लगातार तेज किया है, जिसके परिणाम स्वरूप देश भर में संघर्ष जो है बढ़ गया है। अब जब देश भर में संघर्ष बढ़ेगा, सीमाओं पे टेंशन बढ़ेगी, तो आसपास के देशों में जो शरणार्थी संकट है वो भी बढ़ेगा। और भारत की यदि हम बात करें तो भारत पहले ही बांग्लादेश, पाकिस्तान है ना, उधर से हम एक तरीके से तिब्बत से शरणार्थी आए, श्रीलंका से शरणार्थी, तो यहाँ myanmar से भी शरणार्थियों का जो आग जो आगमन है वो लगातार जारी है। तो ऐसे में शरणार्थियों की आमद भारत और myanmar के बीच विवाद की बहुत बड़ी जड़ है, क्योंकि हिंसक जातीय संघर्ष, मादक पदार्थों की तस्करी और अन्य तस्करी से भी इस शरणार्थी संकट को जोड़ा जा रहा है। और इसी के संदर्भ में भारत सरकार ने हालिया डिसीजन लिया था कि सीमा, भारत और myanmar की सीमा के बीच बाड़ लगाने का जो प्रोग्राम है ये शुरू कर दिया गया है और आने वाले चार से पांच सालों में भारत और myanmar के बीच बाड़ लगा दी जाएगी। यदि हम वर्तमान सिनेरियो की बात, वर्तमान संदर्भ की बात करें तो वर्तमान में दोनों के बीच ओपन बॉर्डर्स हैं। विशेष तौर पे जो दोनों ओर की जनजातियां हैं उनको एक दूसरे देश में 16 किलोमीटर तक केवल पास दिखा के एंट्री दी जा सकती है, किसी पासपोर्ट की जरूरत नहीं है। लेकिन इस सीमा के ऊपर बाड़ लगाने का विचार भारत सरकार की तरफ से आया है वर्तमान संकट को देखते हुए, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा मुद्दा चल रहा है myanmar में। आने वाले समय में देखना ये इंटरेस्टिंग होगा कि जो विद्रोही गुट है ये क्या रुख अपनाते हैं, सेना क्या रुख अपनाती है, और यदि सेना के राजस्व स्रोतों के ऊपर ये विद्रोही गुट एक तरीके से कब्जा कर रहे हैं तो सेना के पास पैसा कहां से आएगा, फंडिंग कहां से आएगी, है ना। तो आने वाले दिनों में ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि myanmar की जो पूरी की पूरी राजनीति है, myanmar का पूरा का पूरा जो मानचित्र है वो क्या रुख अपनाता है। हो सकता है आने वाले समय में विद्रोही और बड़े जो मानचित्र पे एक तरीके से अपना कब्जा करें, सेना को पछाड़ने का काम करें, और यदि ऐसा होता है तो फिर ये देखना भी अपने आप में दिलचस्प होगा कि myanmar में लोकतंत्र बहाल होता है या नहीं। ध्यान रखिएगा, यदि हम अपने राष्ट्र हितों के अकॉर्डिंग देखें तो पड़ोसी देश का शांत होना हमारे लिए भी, हमारे राष्ट्र हितों के लिए, हमारी सुरक्षा के लिए भी काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। यदि myanmar एक शांति प्रिय देश के तौर पे, एक लोकतांत्रिक देश के तौर पे, है ना, स्थापित होता है, तो निश्चित तौर पे myanmar, क्योंकि एक्ट ईस्ट पॉलिसी का एक द्वार है हमारे लिए, ध्यान रखिएगा, पूर्व की ओर देखो नीति का द्वार है, तो ऐसे में myanmar की भौगोलिक लोकेशन, myanmar की स्ट्रेटेजिक लोकेशन हमारे लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसलिए हमारा ये ध्येय है, हमारा ये उद्देश्य है और हमारा ये विचार है भारत का कि myanmar में शीघ्र ही शांति बहाल हो जाए, ठीक है। तो ये आने वाला समय ही बताएगा कि क्या होता है वहां पे। लेकिन फिलहाल की यदि हम बात करें तो वहां पे जो सशस्त्र गुट हैं ये बड़े स्तर पे अपना जो अभियान है वो बनाए हुए हैं और लगातार ये सेना के कब्जे वाले जो महत्वपूर्ण क्षेत्र हैं उनसे सेना को परास्त करने की ओर आगे बढ़ रहे हैं, जिसका ये एग्जाम्पल हमने देखा जो military बेस है मयावाड़ी, उसके ऊपर भी जो करेन नेशनल यूनियन है इसका कब्जा हो गया है। ठीक है, तो ये myanmar के दृष्टिकोण से काफी ज्यादा महत्वपूर्ण न्यूज थी। आ, क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। इसके साथ ही दोस्तों यदि आप 2025, 26 या 27 में UPSC का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो हमारे P2I batch prelims mains interview batch से जरूर जुड़ें। ध्यान रखिएगा क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, कल शाम आ, कल 15 अप्रैल से क्लासेस शुरू हो चुकी हैं। यदि एडमिशन लेना है तो StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे जाना है या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जाके भी आप एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन लेने से पहले आप कोड यूज कर लीजिएगा L D live, L D L I V E, L D live code के साथ आपको ये बैच फिलहाल मात्र तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये में मिल रहा है। ठीक है, तो फटाफट जाएं और एडमिशन ले लें एल डी लाइव कोड के साथ। बाकी अगर क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे इसी तरीके की अगली परिचर्चा में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, all the best, thank you so much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.